हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rewan Study में। दोस्तों मैं Y.singh आज एक बार फिर से आप सभी के साथ हूं G.K Mock test का भाग चौबीसवां लेकर। दोस्तों इससे पहले तेईस भाग आ, आ चुके हैं, तो देखते हैं आज भाग चौबीसवें के महत्वपूर्ण सवाल। तो पहला सवाल है दोस्तों, आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला सुधार आंदोलन था। तो पूछ रहा है कि आधुनिक भारत यानी कि मॉडर्न इंडिया में पहला हिंदू धर्म सुधार आंदोलन कौन सा था। ऑप्शन देख लेते हैं, ब्रह्म समाज, आर्य समाज, थियोसोफिकल सोसाइटी और रामकृष्ण मिशन। तो दोस्तों सबसे पहला धार्मिक सुधार या पुनर्जागरण सबसे पहले कौन लाया था? राजा राममोहन राय। और वो किस संस्था के द्वारा लाए थे? ब्रह्म समाज। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि ब्रह्म समाज। अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं ब्रह्म समाज के बारे में। ब्रह्म समाज के संस्थापक तो राजा राममोहन राय प्लस देवेंद्र नाथ टैगोर हैं, देवेंद्र नाथ टैगोर, ठीक है दोस्तों। और इसकी स्थापना होती है अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, अच्छा ये, ये राजा राममोहन राय हैं, इनको राजा की उपाधि कौन देता है? अकबर द्वितीय। अकबर द्वितीय मुगल बादशाह था दोस्तों, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं आगे के सवाल की तरफ। अगला सवाल है, संविधान के किन अनुच्छेद के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति एवं संस्कृति के संरक्षण तथा अपनी पसंद की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना एवं संचालन के अधिकार को मान्यता प्रदान की गई है? तो पूछा जा रहा है कि अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति व शिक्षा के संरक्षण के लिए कौन से अनुच्छेद दिए गए हैं। तो दोस्तों इसके ये भाग तीन की बात है। भाग तीन यानी कि मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार में आप लोगों को मैं पहले बता चुका हूँ। तो इसमें कौन सा मौलिक अधिकार होगा? शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार। तो ये शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार कहाँ पे है दोस्तों? अनुच्छेद उनतीस व तीस में। तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा इस तरह से सही हो जाएगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? तो दोस्तों कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान बस्तर जिले, बस्तर जिला यानी कि छत्तीसगढ़ में है। कहाँ पे है दोस्तों? छत्तीसगढ़। ठीक है दोस्तों, देख लेते हैं। हाँ, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा यानी कि छत्तीसगढ़। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों मुगल प्रशासन में जिले को सरकार के नाम से जाना जाता था।
और सूबे को क्या, सूबा क्या था वर्तमान में, जैसे कोई प्रांत होता है, प्रांत यानी कि राज्य, जैसे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, इस तरह से। इसमें पूछा क्या गया है, जिला, जिला यानी कि सरकार। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, लोकसभा में कोरम या गणपूर्ति करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की आवश्यकता होती है? तो पूछा जा रहा है कि लोकसभा में जैसे संसद का सत्र चालू करना है तो कम से कम कितने सांसद संसद में उपस्थित होने चाहिए कि सत्र प्रारंभ हो जाएगा। तो कुल का सत्र प्रारंभ करने के लिए कुल सदस्य संख्या का एक बटा दसवां भाग। ठीक है दोस्तों, तो answer number option number D हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। सवाल है, भूमिगत जल से सिंचाई हेतु उपयोग को संभव बनाने हेतु सर्वाधिक उपयोग निम्न में से किसका किया जाता है? पूछा जा रहा है कि भूमिगत जल यानी कि बोरवेल्स की से जो सिंचाई होती है उसके सर्वाधिक उपयोग किसके, किसका किया जाता है, तो मतलब कौन सी सिंचाई परियोजना के अंतर्गत आती है? तो दोस्तों बोरवेल्स आती है लघु सिंचाई परियोजना के अंतर्गत। वृहत, वृहत में बांध वगैरह आ जाते हैं और बोरवेल्स आती है लघु सिंचाई में। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। देख लेते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने क्षेत्रों से बारह सदस्यों को मनोनीत करने की व्यवस्था की गई है? तो दोस्तों राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत करता है? बारह। और पूछा सवाल में क्या पूछा गया है कि कौन कौन से क्षेत्रों से करता है। बारह करता है तो ऐसे तो किसी को कि, किया नहीं जा सकता, कुछ ना कुछ उसका नियम होगा, तरीका होगा, तो वही पूछा गया है कि कितने क्षेत्र से करता है। तो दोस्तों कुल चार क्षेत्रों से, जैसे कला, विज्ञान और समाज सेवा व साहित्य, इन चार क्षेत्रों से नोट कर लेना आप लोग भी। कला, विज्ञान, समाज सेवा और साहित्य, मतलब चार क्षेत्रों से मनोनीत करता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, ताला जल विद्युत परियोजना निम्न में से किस देश के साथ भारत की संयुक्त परियोजना है? मतलब भारत के साथ साथ दूसरा देश कौन सा है, सवाल में ये पूछा गया है। तो ये वांगचू नदी पर बनी हुई परियोजना है।
ठीक है दोस्तों, अभी हाल ही में चर्चा में भी रही है। तो वांगचू नदी है, नदी अगर पूछा जाए तो वांगचू, और देश पूछा गया है हमसे तो भूटान हो जाएगा। कौन सा देश हो जाएगा दोस्तों? भूटान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस लेखक ने नॉन स्टॉप इंडिया नामक पुस्तक लिखी? तो दोस्तों ये पुस्तक काफ़ी चर्चा में रही है पिछले दिनों। तो नॉन स्टॉप इंडिया पुस्तक के लेखक हैं मार्क टुल्ली। ठीक है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, भारतीय संविधान में 22 भाषाओं का उल्लेख मिलता है, मतलब कहाँ पे मिलता है? पांचवी अनुसूची में, छठी अनुसूची में, सातवीं अनुसूची में, ऑप्शन नंबर डी आठवीं अनुसूची में। तो दोस्तों 22 भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में मिलता है। या भाषाओं का उल्लेख पूछा जाए, अगर ऐसे भी पूछा जा सकता है कि भाषाओं का उल्लेख, तो आठवीं अनुसूची आंसर हो, होगा उसका। ठीक है दोस्तों। अच्छा, 22 भाषाओं में एक चीज़ याद रखना, इसमें अंग्रेजी को शामिल नहीं किया गया है। फिर कौन सी भाषाएं हैं? क्षेत्रीय भाषाएं हैं भारत के क्षेत्रों की, यानी कि अंग्रेजी एक विदेशी भाषा है पूरी तरह से, इसलिए इसको शामिल नहीं किया गया अभी तक। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, मूल संविधान के अनुसार भारत एक रिक्त स्थान है, यानी कि रिक्त स्थान भरना है हमको। देख लेते हैं, प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष समाजवादी गणराज्य, प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य। अगला है ऑप्शन नंबर डी, प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। तो दोस्तों इसके पहले मैं आप लोगों को 3 से 4 बार प्रस्तावना दिखा चुका हूँ, यानी कि पढ़वा चुका हूँ, तो उसी में हमारा ये आंसर छुपा हुआ है। तो उसकी पहली ही लाइन है हम भारत के लोग, उसके आगे लिखा हुआ है भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ये 5 शब्द दिए हुए हैं दोस्तों। मैंने पहले भी बोला था कि ये पांचों शब्द याद करना और क्रम से भी करना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, कि भारत को कैसा राज्य यानी कि देश बनाने की बात चल रही है प्रस्तावना में, प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा और एक क्रम से भी लिखे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, वे चट्टानें जो तापमान से बनती हैं और समय समय पर मौजूद चट्टानों पर दबाव डालती हैं, क्या कहलाती हैं? बिल्कुल आसान सा सवाल है दोस्तों, ये तापमान से बन रही हैं, यानी कि टेम्परेचर, तापमान से इनका निर्माण हो रहा है। ठीक है दोस्तों, और आगे क्या लिखा है, समय समय पर मौजूदा चट्टानों पर दबाव डालती हैं, दबाव डाल रही हैं, यानी कि एक चीज़ इसमें कॉमन क्या है, एक चीज़ क्लियर क्या है इसमें कि ये इनका रूप में परिवर्तन, मतलब परिवर्तन हो रहा है, तो ये क्या कौन सी चट्टानें होंगी? रूपांतरित चट्टानें हो जाएंगी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, पृथ्वी का क्षोभ मंडल पृथ्वी की सतह से कितने किलोमीटर की औसत ऊंचाई तक फैला हुआ है? तो दोस्तों पृथ्वी का क्षोभ मंडल जो है, क्षोभ मंडल हमारे पर्यावरण की सबसे पहली परत होती है। तो अब देख लेते हैं इसको किस तरीके से इसकी औसत ऊंचाई पूछी गई है। इससे दो तीन फैक्ट बनते हैं इसकी ऊंचाई को लेकर के, वही मैं सभी कवर कर रहा हूँ। तो ये हो गई दोस्तों हमारी भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा जो पृथ्वी को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है, और यहाँ पे होती है इसकी लंबा सॉरी ऊंचाई सर्वाधिक, वो कितनी होती है? अठारह किलोमीटर तक। अगर ध्रुवों की तरफ जाएं तो इसकी ऊंचाई हो जाती है आठ किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, इसमें पूछा क्या गया है? औसत ऊंचाई, तो औसत ऊंचाई क्या हो जाएगी? तेरह किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, जिसमें ये भी याद रखना कि ऊंचाई कहाँ पे ज़्यादा होती है। अगर ज़्यादा ऊंचाई पूछी जाए तो यहाँ पे भूमध्य रेखा पे हो जाएगी, और कम पूछी जाए तो ध्रुवों पे हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल, निम्नलिखित में से भारत में ही उत्पन्न होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? पहला दिया हुआ ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र भारत में नहीं होती है, मतलब उद्गम स्थल भारत में नहीं है इसका। अगला है गंगा, हाँ गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। ठीक है दोस्तों, इसका उद्गम स्थल कहाँ पे है? गौ गौमुख गंगोत्री या गंगोत्री हिमनद, गंगोत्री हिमनद, और ये कहाँ पे पड़ता है? उत्तराखंड। ठीक है दोस्तों, इसकी टोटल लंबाई है दोस्तों छब्बीस सौ किलोमीटर से भी अधिक है, लेकिन इसकी अगर भारत में ही देखी जाए पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर सिर्फ भारत में, बाकी की कहाँ है दोस्तों? तो ये है बंगाल, बांग्लादेश में, बांग्लादेश। इसी को बांग्लादेश में क्या नाम से जाना जाता है? पद्मा। ठीक है दोस्तों, ये दो तीन फैक्ट और भी इसमें ऐड कर लिए हमने, तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, चुंबकीय प्रवाह को मापने के लिए प्रयुक्त इकाई कौन सी है? तो दोस्तों चुंबकीय प्रवाह को मापने के लिए वेबर का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को अरब सागर की रानी कहा जाता है? तो दोस्तों अरब सागर की रानी या पूर्व का वेनिस किसे कहा जाता है?
ये कहा जाता है दोस्तों कोच्चि या कोचीन बंदरगाह को। ठीक है दोस्तों, और क्यों कहा जाता है अरब सागर की रानी? क्योंकि ये उस समय में जब मध्यकाल और उसके बाद आधुनिक भारत में भारत का सबसे प्रमुख बंदरगाह हुआ करता था व्यापार की दृष्टि से। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर होगा। अरब सागर का सारा व्यापार यहीं से होता था ज़्यादातर। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, हाल ही में पेप्सिको का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो दोस्तों पेप्सिको का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वर्तमान में या हाल ही में सफाली या सैफाली वर्मा को। सफाली वर्मा कौन है? ये इंडियन वुमेन क्रिकेट की सदस्य हैं। ठीक है दोस्तों, वुमेन क्रिकेट की सदस्य हैं। और इन्होंने एक रिकॉर्ड और बनाया था भारत की तरफ से, चाहे मेल कैटेगरी हो या वुमेन हो, किसी भी कैटेगरी में सबसे कम उम्र में हाफ सेंचुरी बनाने का। ठीक है दोस्तों, कौन है? सफाली वर्मा। यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, हाल ही में गेहूं की कौन सी किस्म खोजी गई है? दोस्तों एक्चुअली ये खोजी नहीं है, ये संकरित किस्म है, मतलब बनाई गई है। तो इसका नाम क्या है? M A C S forty twenty eight. इसमें किया क्या गया है दोस्तों? इसमें संकरित करके इसके बीज को, गेहूं के बीज को संकरित करके पोषण क्षमता में वृद्धि की गई है, पोषण क्षमता में वृद्धि की गई, मतलब ज़्यादा अच्छा पोषण देगा। और ये एक बौनी किस्म है गेहूं की, बौनी किस्म है। ठीक है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, प्रतिष्ठित world games athlete of the year पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो हाल ही में ये किसने जीता है अभी? तो दोस्तों ये जीता है भारत की हॉकी प्लेयर रानी रामपाल ने, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है और आज का आखिरी सवाल भी यही है, हाल ही में सूर्य का अध्ययन करने के लिए सनराइज मिशन नाम का प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है, ये कौन करेगा सनराइज मिशन सूर्य का अध्ययन करने के लिए? तो दोस्तों ये करेगा नासा। ठीक है दोस्तों, नासा कौन सा मिशन लॉन्च करेगा सूर्य के अध्ययन के लिए? सनराइज मिशन। और इसरो कौन सा करेगा? आदित्य। इसरो का तो आसान है, आदित्य मतलब सूर्य ही होता है, आदित्य एल वन। ये इसरो द्वारा कौन सा होगा? आदित्य एल वन। और नासा के द्वारा सनराइज मिशन। ठीक है दोस्तों, तो आज के सवाल यहीं पे समाप्त होते हैं। अच्छा, नासा कहाँ की स्पेस एजेंसी है? यूएसए की। और जाक्सा जापान की।
आज का ये आखिरी सवाल था दोस्तों। एक चीज़ और देख लेते हैं इसमें, नासा का फुल फॉर्म पूछा जाता है कहीं कहीं पे, तो क्या है? National aeronautics and space administration. ठीक है दोस्तों, ये कहाँ की एजेंसी? यूएसए की। आज के सवाल में बस इतना ही था दोस्तों। अब देखते हैं कल का सवाल। कल आपसे पूछा गया था कि राज्यसभा का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है। बिल्कुल आसान सा सवाल पूछा गया था दोस्तों आप लोगों से। अनुच्छेद 80 में किया गया है, पहले भी मैं बता चुका हूँ इसके पहले भी। अब देखते हैं आज के लिए आपके लिए क्या सवाल है, यानी कि आपका होमवर्क। होमवर्क में दिया हुआ है जम्मू और कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा किस अनुच्छेद के तहत प्राप्त था। तो दोस्तों हर रोज की तरह इसको भी आप लोगों को कमेंट में लिखना है, यानी कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे आप लोग। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही था। तो अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही बस, धन्यवाद।